आज की वीडियो में हम लोग यहाँ पे प्रोडक्ट्स का सेक्शन क्रिएट करेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हो, हम लोग यहाँ पे Grocery Store की वेबसाइट क्रिएट कर रहे थे, उसे फॉलो अप करते हुए अब हम यहाँ पे इस प्रोडक्ट के सेक्शन को क्रिएट करेंगे। ये बेसिकली हमारा एक स्लाइडर है, कोरसल है, जिसके अंदर प्रोडक्ट्स हैं, उसके टाइटल है, प्राइस है। यहाँ पे आपको स्टार रेटिंग और ऐड टू कार्ट का बटन आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो इसे फॉलो अप करते हुए इतना काम हमने कंप्लीट कर लिया है। अब हमें इसको आगे लेकर के जाना है। अगर आपने इस सीरीज़ को अब तक फॉलो अप नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप बाकी वीडियोस को भी चेकआउट कर सकते हो। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ऑलराइट, सो अब हमें यहाँ पे प्रोडक्ट्स के सेक्शन को क्रिएट करना है क्योंकि इतना काम हमारा यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। आप एक चीज़ नोटिस करोगे कि मैंने अब तक आपको जितना काम कराया है वो काफ़ी डिटेल में कराया है, और डिटेल में कराने का मेरा मकसद यही है कि जब आप इन फ्यूचर जॉब वगैरह पे जाओ तो आपको चीज़ों के आंसर्स पता हो, आपने अपने प्रोजेक्ट में क्या किया है वो आपको पता हो, आप वहाँ पे एक्सप्लेन कर पाओ, आपके पास कुछ पोर्टफोलियो रेडी हो कि ये ये वेबसाइट्स मैंने क्रिएट की है। That's why यहाँ पे मैं चीज़ों को डिटेल में करा रहा हूँ ताकि जॉब के टाइम पे आपको कन्वीनियंट हो। लेकिन आपको ये मालूम है यहाँ पे कि आज के टाइम पे जॉब पाना बहुत मुश्किल है। लोग यहाँ पे मास्टर डिग्री करके बैठे हुए हैं लेकिन उनको जॉब नहीं मिल पाता। इसके कारण आप खुद भी परेशान रहोगे, आपके घर वाले भी परेशान रहेंगे। और अगर आप किसी कंपनी में इंटरव्यू देते भी हो ना तो एचआर आपको कहता है we will get back to you soon, और कभी आपके पास कोई ईमेल आता ही नहीं है जॉब का। तो ऐसे केसेस में जॉब पाने के लिए Hirect App आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद कर सकता है। आज के टाइम पे जॉब लेना काफ़ी ज़्यादा आसान है with the help of Hirect. Hirect पे जाके आप Team Leaders, एचआर मैनेजर से चैट कर सकते हो और हायर हो सकते हो, वो भी बिना किसी middlemen के। Hirect के ऊपर मोर देन 150 के यानी कि 1.5 लाख से भी ज़्यादा कंपनी लिस्टेड हैं जो कि यहाँ पे हायर कर रही हैं, लोगों को जॉब प्रोवाइड कर रही है। आपको कुछ नहीं करना, आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के ऊपर क्लिक करना है, Hirect App को इंस्टॉल करना है और जैसा आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे हो उस तरीके से उन प्रोसेस को फॉलो करके आपको अपना प्रोफाइल यहाँ पे कंप्लीट करना है, अपने इंटरेस्ट को बताना है, अपने बायो को फिल करना है और यहाँ पे ऐप का एल्गोरिथम आपके प्रोफाइल को रिक्रूटर से मैच करा देगा। आप डायरेक्टली उनके एचआर मैनेजर से, hiring टीम से यहाँ पे चैट कर सकते हो और जॉब पा सकते हो। यहाँ पे फुल प्राइवेसी है। इसका मतलब ये है कि जो आपने डिटेल्स फिल किया है वो बिना आपके परमिशन के कोई भी कंपनीज नहीं देख सकती। तो जल्दी से डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के ऊपर क्लिक करें, Hirect App को इंस्टॉल करें और अपने प्रोफाइल को कंप्लीट करें ताकि आपको भी जॉब मिलने में आसानी हो, क्योंकि Hirect है तो डायरेक्ट है। तो अब हम यहाँ पे प्रोडक्ट्स का सेक्शन बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हम आ जाएंगे अपने HTML file पे, जो भी हमने लास्ट काम किया है उसके नीचे आ जाएंगे। यहाँ से मैं इस कमेंट को यहाँ से कर रहा हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद कोड सेपरेट करके करेंगे पेस्ट और ये है हमारा प्रोडक्ट्स सेक्शन।
तो मैंने यहाँ पे कमेंट कर दिया उसको, इसे कॉपी करके अगेन पेस्ट करें और इस बीच में हम यहाँ पे प्रोडक्ट के सेक्शन को क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने बनाया सेक्शन टैग, इसको एक क्लास प्रोवाइड करते हैं। So let's go with class equals to products. एक जावास्क्रिप्ट की आईडी भी प्रोवाइड कर देते हैं यहाँ पे, तो मैंने इसको कहा ID equals to products, same रख देते हैं दोनों को। और इसके बीच में आकर के मैंने यहाँ पे लगाया एच वन टैग, यानी कि हेडिंग टैग। इसको भी एक क्लास स्पेसिफाई करते हैं, तो मैंने इसको क्लास प्रोवाइड किया हेडिंग। अगर आप यहाँ पे आउटपुट के ऊपर ध्यान दोगे तो आप नोटिस करोगे इस जगह पे लिखा हुआ है आवर प्रोडक्ट्स, तो इसका कलर अलग है और इसके बैकग्राउंड में भी कलर है। वो आप समझ चुके होंगे कि एज इट इज़ यहीं से कॉपी हो जाएगा और इसको हमें स्पैन में रखना है। तो यहाँ पे आकर के मैंने इसको प्रोवाइड किया आवर, पहले तो स्पेस दिया और यहाँ पे मैंने लिखा आवर और इसके बाद यहाँ पे प्रोवाइड किया मैंने स्पैन टैग। इस जगह पे आ जाएगा हमारा प्रोडक्ट्स। इसके बीच में आकर के प्रोडक्ट्स के स्लाइडर को क्रिएट करते हैं। सो मैं यहाँ पे आ गया। एच वन के बाद आपको यहाँ पे एंटर प्रेस करना है। यहाँ पे डिव क्रिएट करेंगे। डिव के अंदर मैंने यहाँ पे क्लास प्रोवाइड किया div class equals to products. ध्यान दो इस जगह पे सिर्फ प्रोडक्ट लिखा है मैंने, माइनस स्लाइडर की प्रोडक्ट के स्लाइडर का कोड यहाँ पे है। फिलहाल तो इतने को ही सेव करते हैं और यहाँ पे आकर के इसको एक बार रिफ्रेश करते हैं। राइट नाउ नीचे कुछ भी नहीं है। जब मैं रिफ्रेश करता हूँ तो आप देखोगे अवर प्रोडक्ट्स। अब ये प्रोडक्ट्स के पीछे ये ग्रीन वाला क्यों आया, इसका रीज़न वही है क्योंकि इसका क्लास नेम हमने यहाँ पे दे रखा है स्पैन और बाय डिफ़ॉल्ट उसने स्पैन का पुराना वाला कोड उठा लिया। अब मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ तो ये फीचर्स यहाँ पे ओवरलैप कर रहा है, ये हम बाद में जा कर के सही कर लेंगे। फिलहाल हम प्रोडक्ट्स के ऊपर ध्यान देते हैं। स्लाइडर के डिव के अंदर आकर के यहाँ पे हमें बनाना है डिव, इसको एक क्लास नेम प्रोवाइड करते हैं, लेट्स गो विद रैपर, और इसके बीच में आकर के एक और डिव हमें बनाना है। तो मैंने कहा div class equals to, I think हमने ऊपर के लिए बॉक्स बनाया था, इसको भी हम बॉक्स रख देते हैं ताकि स्टाइल शीट की काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे अभी आ जाए। अब हम यहाँ पे आते हैं इस बॉक्स के अंदर। सबसे पहला चीज़ जो आप नोटिस करोगे आउटपुट में वो ये है, इस जगह पे हमें चाहिए है प्रोडक्ट का इमेज, देन एक title, then price, then star rating और कार्ट। कार्ट का बटन तो चलो यहीं से कॉपी हो जाएगा, प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन टाइटल भी हो जाएगा। तो यहाँ पे आकर के सबसे पहले रिक्वायरमेंट क्या है हमारी कि हमारे पास यहाँ पे इमेज लगाओ। तो मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया I M G tag. Again वही काम मैंने कहा जो हमारा इमेज का फोल्डर है, यहाँ पे आकर के मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। फोल्डर है हमारा इमेज नेम से। इमेज के अंदर अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे है प्रोडक्ट वन, प्रोडक्ट टू, प्रोडक्ट थ्री और मैंने यहाँ पे पीएनजी फाइल बनाया है।
तो इस जगह पे आकर के मैंने इसको कहा इमेज के फोल्डर में स्लैश किस नाम से है फ़ोटो, तो मैंने इसको प्रोवाइड किया product minus one dot P N G. ठीक है, अगर आपका जेपीजी है तो आप जेपीजी लिखोगे। इसे सेव करेंगे और यहाँ पे आकर के एक बार रिफ्रेश करेंगे तो आप देखोगे प्रोडक्ट यहाँ पे आ चुका है। अब इसके नीचे मुझे इसका एक टाइटल या फिर एक हेडिंग प्रोवाइड करना है, तो यहाँ पे आकर के मैंने प्रोवाइड किया इसको एच वन टैग। देख लेते हैं, अगर हमने सेम इमेज लगा रखा होगा तो कॉपी पेस्ट कर लेंगे। यहाँ पे आकर के मैं उसको देख लेता हूँ, जहाँ भी हमने लिखा हुआ ये देखोगे आप फ्रेश ऑरेंज, राइट। तो इसको आई थिंक मैं हाईलाइट नहीं कर पा रहा, तो हमें खुद से टाइप करना पड़ेगा। तो मैंने प्रोवाइड किया फ्रेश ऑरेंज। इसके जस्ट बाद मेरी रिक्वायरमेंट है प्राइस की, तो यहाँ पे आकर के मैंने उसके लिए भी एक सेपरेट डिव बना लिया ताकि उसकी भी स्टाइल शीट कर सके। एक क्लास एलोकेट कर देते हैं, लेट्स मेक इट प्राइस, और इस जगह पे आकर के जो भी हमने प्राइस दिया था वो देख लेते हैं किस फॉर्मेट में है मेरे पास। यहाँ पे आप देखोगे डॉलर्स में लिखा हुआ है और एक रेंज है, जो भी आपको देना हो आप एज इट इज़ यहाँ पे रख सकते हो। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे प्रोवाइड किया, स्पेस दे करके मैंने यहाँ पे लिखा डॉलर, रुपी का सिंबल आप चाहो तो गूगल से ले सकते हो और रुपी में भी इसको रख सकते हो। लेट्स मेक इट 12.99, 12.99 से लेकर के 15.99 के रेंज में यहाँ पे ऑरेंज अवेलेबल है। इसे सेव करते हैं और एक बार यहाँ पे रिफ्रेश करके देखते हैं तो हेडिंग भी आ चुका है और प्राइस भी यहाँ पे आ चुका है। आई थिंक यहाँ पे एक और हाइफन रहेगा स्पेस दे करके, तो वो देखने में बेटर लगेगा। अब इसके बाद मुझे रिक्वायरमेंट है स्टार रेटिंग की, तो जस्ट इसके डिव के बाद यहाँ पे आ जाएंगे और इसका भी कोड मैंने ऑलरेडी देखा हुआ है फॉन्ट ऑसम के ऊपर, आप चाहें तो दोबारा सर्च कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे उसका भी डिव क्रिएट कर लिया। इसको एक क्लास एलोकेट करते हैं, तो क्लास दे दिया मैंने इसको स्टार्स। अब इस डिव के बीच में आकर के आपको क्या करना है, हम यहाँ पे आइकन का यूज़ कर लेंगे। आप लिखो यहाँ पे आई, यहाँ पे आकर के आपको देना है उसको class F A S space F A minus star. ठीक है, इतना लिख करके आप इसको सेव करेंगे और अपने वेबसाइट के ऊपर आकर के रिफ्रेश करेंगे। जूम करके देखोगे तो इस जगह पे आपको स्टार रेटिंग दिखना चाहिए। अगर नहीं दिखता तो ये जो एफ ए एस लिखा है ना, इसको एफ ए रहने दो। इसे सेव करते हैं और एक बार यहाँ पे रिफ्रेश करते हैं तो आप देखोगे स्टार रेटिंग यहाँ पे आ चुका है। कंट्रोल ज़ीरो से जूम वापस हंड्रेड परसेंट और इस कोड को हम क्या करेंगे, कॉपी करके चार पांच बार जितना भी आपको रेटिंग दिखाना है उतने बार इसको पेस्ट करें। रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारे पास पांच रेटिंग आ चुके हैं। अगर आपको किसी भी स्टार को यहाँ पे हाफ रखना हो, आप देख सकते हो ना यहाँ पे मैंने एक हाफ रखा हुआ है, मल्टीपल को भी कर सकते हो। तो उसके लिए आप क्या करोगे, लास्ट में आकर के जिसको भी आपको हाफ रखना है यहाँ पे आप लिखो हाफ और इसे सेव करो। इसके बाद अपने वेबसाइट के ऊपर आएंगे और यहाँ पे एक बार इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप देख सकते हो वो यहाँ पे हाफ हो चुका है। अब इसके बाद मेरी रिक्वायरमेंट है कि नीचे एक बटन हो, ये वाला, तो ऑब्वियसली इसको हम पिक कर लेंगे, बहुत ही ईजिली हो जाएगा। तो इसके लिए हम यही वाला कोड एज इट इज़ कर देंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे आकर के ये जो आई टैग है ना, इसके डिव के क्लोज होने के बाहर आ जाओ। बाहर आकर के आपको लगाना है anchor tag, A H R E F equals to hash, या फिर ऐसे ही छोड़ दो उसको, और एक क्लास इसको स्पेसिफाई करना है। क्लास वही हमारा बी टी एन, ताकि इसको ग्रीन कलर वगैरह मिल जाए, और जो भी आपको मैसेज देना है, तो मैंने कहा ऐड टू कार्ट, इतना कह करके मैं सेव करता हूँ और यहाँ पे आकर के एक बार रिफ्रेश करता हूँ। तो आप देख सकते हो ये एरिया भी हमारा बन करके रेडी है। ऑब्वियसली हमें इसको स्टाइल करना है ताकि दिखने में ये कुछ इस तरीके का लगे। स्टाइल शीट का कोड कराने से पहले मैं आपको डोमेन रेसर के बारे में बताना चाहूँगा। अगर आप अपने बिजनेस को ऑनलाइन लेकर के आना चाहते हो, आपको अपने लिए एक डोमेन नेम, एक होस्टिंग की रिक्वायरमेंट है, तो आप डोमेन रेसर डॉट कॉम पे आकर के उन सर्विसेज को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपको लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी मिलती है, pure S S D disk space, free S S L certificate secured and twenty time server आपको फास्ट मिलता है। प्राइसिंग प्लान की अगर हम बात करें तो बेसिक प्लान स्टार्ट होता है फिफ्टी नाइन रुपीज़ पर मंथ से। इसके अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, एक जी बी एस एस डी की स्टोरेज है, दस ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, पाँच जी बी की बैंडविड्थ है और लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है। पर्सनल प्लान के अंदर आप एक वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, अनलिमिटेड एस एस डी की स्टोरेज है, अनलिमिटेड ईमेल एड्रेस क्रिएट कर सकते हो, बैंडविड्थ अनलिमिटेड है, लाइट स्पीड की टेक्नोलॉजी है और प्रीमियम एस ई ओ टूल आपको फ्री मिलता है। सिल्वर प्लान के अंदर आप तीन वेबसाइट को होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। एडवांस प्लान के अंदर आपको एक डोमेन नेम फ्री मिल जाता है, अनलिमिटेड वेबसाइट्स को यहाँ पे होस्ट कर सकते हो, बाकी सारी चीज़ें सेम है और अनलिमिटेड है। और इन तीनों ही प्लान के अंदर आपको प्रीमियम एसईओ टूल फ्री मिलता है। इसकी हेल्प से आप अपने वेबसाइट की एसईओ कर सकते हो और उसे रैंक करा सकते हो। तो आप अपने बजट, अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से डोमेन रेसर डॉट कॉम पे आकर के प्लान्स को सेलेक्ट कर सकते हो। ऑल राइट, अब मुझे यहाँ पे यही बॉक्स मल्टीपल टाइम्स बनाना है क्योंकि प्रोडक्ट्स मल्टीपल है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो बॉक्स का एरिया लिखा है ना आपने, ये बॉक्स वाला डिव पूरा कर लो कॉपी। कॉपी करने के बाद कोड को थोड़ा सेपरेट करेंगे और कर देना है आपको पेस्ट। एक बार इसको सेव करेंगे, रिफ्रेश करके चेक करो, नीचे एक प्रोडक्ट आ गया, क्या आ गया है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ से मैच कर लेंगे। एक है हमारा ऑरेंज, टू थ्री फोर, तो टोटल हमारे चार प्रोडक्ट्स हैं। दो बार ऑलरेडी हो चुका है, तो यहाँ पे आके तीन और ये हो गया चार। तो इससे मेरे चार अलग अलग प्रोडक्ट्स जो हैं वो बन जाएंगे। ठीक है, ऑब्वियसली इमेज को हमें यहाँ पे चेंज करना है, तो मैं यहाँ पे आता हूँ और मैंने कह दिया ये है हमारा इमेज फोर, ये है इमेज फाइव, इसके बाद ये हो जाएगा हमारा इमेज नॉट फाइव, ये हो रहेगा हमारा थ्री, इसके बाद हो जाएगा हमारा इमेज टू, और पहला वाला तो ऑलरेडी हमने वन किया हुआ है। ठीक है, सेव करेंगे और इसको रिफ़्रेश करेंगे तो आप देखोगे अलग-अलग प्रोडक्ट्स यहाँ पे प्रॉपरली लिस्ट हो चुके हैं। अब हमें इसको यहाँ पे प्रॉपरली स्टाइल करना है ताकि दिखने में ये इसके साथ मैच कर सके। ये मैं आपको यहाँ पे नेक्स्ट वीडियो के अंदर बताऊंगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। So thanks a lot video को लास्ट तक देखने के लिए। अगर आप भी हर काम डायरेक्ट करने में भरोसा रखते हैं तो Hirect पे जाकर के डायरेक्ट जॉब ढूंढिए। Hirect एक डायरेक्ट hiring ऐप है और आप यहाँ पे डेढ़ लाख से भी ज़्यादा कंपनीज की hiring टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं, उनसे चैट कर सकते हैं, वो भी बिना किसी middlemen के। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, रुकिए मत, लिंक पे क्लिक करके डाउनलोड करें, क्योंकि Hirect है तो डायरेक्ट है।